Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग numerical ले रहे हैं Free Body Diagram से रिलेटेड और differential इक्वेशन। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में कहा गया है कि derive the system equation and find the values of x two S upon F S for the system shown in figure. तो पिछले जो numerical भी बिल्कुल ऐसा ही था लगभग। वहाँ पर क्या था कि यहाँ आपको नीचे जो है फ्रिक्शनलेस दिया गया था, वहाँ पे फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो थी, लेकिन यहाँ पे फ्रिक्शन की वैल्यू दी गई है एफ सी वन और एफ सी टू, इसके कोफिशिएंट दिए गए हैं। और बाकी की चीज़ें मोस्टली एक ही जैसी हैं, उसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना। एक्स टू और एफ एस ये जो डिवाइड करना है ये आपको लाप्लास ट्रांसफॉर्म में करना होगा। तो इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, बस हम लोग वन बाई वन क्या करेंगे, दोनों एम वन और एम टू का Free Body Diagram ड्रॉ करेंगे। और एक बार हम Free Body Diagram ड्रॉ कर लेंगे उसके बाद हम बड़े आराम से जो है सोल्यूशन कर सकते हैं। तो देखिए मैं सबसे पहले एम वन की बात करता हूँ। तो एम वन में क्या है, तो देखिए मैंने यहाँ पे लिख लिया है free body diagram of M one और यहाँ मास बना लिया। अब इसमें फोर्सेस कौन कौन से लग रहे हैं, तो सबसे पहले आप अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पे एफ टी फोर्स लगाया जा रहा है और इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो हम सबसे पहले तो उसको ही लिख लेंगे। यहाँ पर हमारे फोर्स कौन सा लग रहा है, एफ ऑफ टी लग रहा है। अब कौन कौन से और फोर्स लग रहे हैं, इसके कारण से आप सोचिए बिल्कुल ऐसे ही इसका जो इनर्शिया फोर्स होगा वो किस डायरेक्शन में होगा, इसके रिवर्स डायरेक्शन में होगा। तो हम सबसे पहले इनर्शिया फोर्स यहाँ पे लिख लेते हैं। इनर्शिया फोर्स कितना होगा, M one into D by D T का स्क्वायर इंटू, इसमें एम वन में कितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, एक्स वन, तो यहाँ पे हम यहाँ पे लिख लेंगे कितना, एक्स वन। और टी भी लिख सकते हैं, आप नहीं भी लिखते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सारा का सारा टी के टर्म में एफ टी लिख रहा है, हमको x two upon F S लिखना है तो हम लाप्लास लेंगे तो वहाँ पे टी रहेगा, तो थोड़ा ध्यान में रहेगा। इसके बाद जो है हमें क्या करना है, अब देखना है कि और कौन से फोर्स लग रहे हैं। तो आप देखिए जब आप इस एम वन को इधर की तरफ धक्का देंगे, धकेलेंगे, फोर्स लगाएंगे, तो स्प्रिंग भी इसको रिवर्स डायरेक्शन में खींचेगा। तो रिवर्स डायरेक्शन में खींचेगा तो हम क्या सोच सकते हैं कि यहाँ पर एक फोर्स लगेगा, वो क्या लगेगा, के वन इंटू कितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है के वन इंटू एक्स वन, और यहाँ पे मैं टी लिख ले रहा हूँ। अब इसके बाद और कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर एक हमको दिख रहा है B one two. B one two क्या है, डैम्पिंग फोर्स को ये रिप्रेजेंट करता है। तो डैम्पिंग फोर्स को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं यहाँ पे डैम्पिंग फोर्स को भी लिख दे रहा हूँ। क्या होगा आपका, B one two and D by D T of displacement. तो आप ऐसे सोचिए ये इधर से एक्स वन प्रेस करेगा और उसके कारण से इस तरफ जो है वो एक्स टू भी चला जाएगा, यानी कि रिजल्टेंट जो मूवमेंट होगा यहाँ पे डैम्पिंग में वो कितना होगा आपका x one minus x two. तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे X one T minus X two T. तो ये हमारा हो गया डैम्पिंग फोर्स। अब इसके अलावा और कौन सा फोर्स लग रहा है, यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स भी लग रहा है। तो फ्रिक्शनल फोर्स भी एक तरीके का डैम्पिंग फोर्स ही होता है, वो कोई नई चीज़ नहीं है, वो भी क्या है हमारा डैम्पिंग फोर्स ही है। तो उसको भी मैं यहाँ पे नीचे की तरफ लगा दे, दिखा दे रहा हूँ, वो कितना है उसका कोफिशिएंट, जैसे यहाँ बी वन टू दिया वैसे यहाँ पे एफ सी वन दिया हुआ है। हम लिखेंगे F C one D by D T of, अब यहाँ पर देखिए तो इस मास के कारण कितना डिस, जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उसी कारण यहाँ पर फ्रिक्शन लग रहा है। तो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, एक्स वन हो रहा है। तो यहाँ पर हमको क्या लिखना होगा, एक्स वन इंटू टी। तो ये हमको fbd मिल गया, free body diagram of mass M one. अब हमें पता है कि d'alembert principle के अकॉर्डिंग क्या होता है, जो भी फोर्सेस हैं वो आ, आपके आपस में इक्वल होने चाहिए। मतलब एक तरफ से जो फोर्स अप्लाई किया और जो रजिस्टिंग करने के लिए फोर्सेस लगे वो सब आपस में इक्वल होंगे। तो आप देखिए तो इधर से अप्लाई कितना किया है एफ टी, और जो भी इसके अपोजिट लग रहे हैं वो हमने यहाँ पे लिख रखे हैं, तो उनको हम वन बाई वन लिखेंगे। क्या हो जाएगा, F of T is equal to, सबसे पहले मैं इधर के फोर्सेस लिख लेता हूँ, वो कितना है आपका, सबसे पहले आप देखिए तो M one into D by D T का square into X one T plus कितना है आपका, दूसरा फोर्स है आपका F C one into D by D T of X one T plus B one two D by D T of X one T minus X two T plus एक फोर्स और ये बच जाता है, वो कितना है आपका K one into X one T. तो इस तरीके से जो है हमने क्या किया, इसका जो differential इक्वेशन है मास एम वन का Free Body Diagram की मदद से लिख लिया। हम इसको कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट है। ऐसे ही हम मास टू के लिए भी क्या करेंगे, Free Body Diagram ड्रॉ करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ लिख लिया है free body diagram of M two और यहाँ पे एम टू बना लिया। अब हमें देखना है कि कौन कौन से फोर्सेस यहाँ पे लग रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे फोर्सेस कौन से लग रहे हैं, अगर आप देखेंगे ध्यान से तो इधर से जो हमने यहाँ एफ टी फोर्स लगाया था उसके कारण यहाँ पे जो कनेक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ इस डैम्पिंग का है, यानी कि यहाँ पर इस तरफ जो फोर्स लग रहा होगा वो सिर्फ किसके कारण लग रहा होगा, बी वन टू के कारण। और बी वन टू के कारण ये फोर्स हम लोगों ने ऑलरेडी लिखा है, तो वही फोर्स मैं यहाँ पे भी नीचे लिख दे रहा हूँ। और वो फोर्स कौन सा है आप देखिए, तो वो फोर्स है B one two D by D T of X one T minus X two T.
तो ये हो गया आपका फोर्स जो कि लेफ्ट हैंड मतलब आपको एक तरफ से धक्का दे रहा है। अब इसमें अपोजिट डायरेक्शन में कौन-कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, तो एक फोर्सेस तो इसका इनर्शिया फोर्स लगेगा, वो हम लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक स्प्रिंग के कारण फोर्स लगेगा, वो लिख लेंगे, और यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, वो लिख लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, सबसे पहले इनर्शिया फोर्स को लिख लेते हैं। तो इनर्शिया फोर्स क्या होगा, ठीक इसके अपोजिट लगेगा, वो क्या हो गया आपका M two into D by D T का square into X two. X two इसलिए लिख रहा हूँ मैं क्योंकि यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितना है, एक्स टू का ही है। तो यहाँ पे हो गया एक्स टू और यहाँ पे लिख लेंगे हम टी। अब उसके बाद दूसरा है आपका फोर्स, वो किस चीज़ के लिए है, स्प्रिंग के कारण है, तो स्प्रिंग फोर्स भी लिख लेता हूँ मैं, K two into X two T. और तीसरा जो फोर्स है वो किस कारण से है आपका, वो आपका नीचे आप देखें अगर numerical में ध्यान से तो यहाँ फ्रिक्शनल फोर्स भी लग रहा है, और यहाँ डिस्प्लेसमेंट इस मास में सिर्फ क्या है, एक्स टू है, तो इसलिए एक्स टू। यहाँ पर भी के टू के साथ एक्स टू ही लिया है क्योंकि इधर रिजिड बॉडी है तो इधर कोई और मूवमेंट नहीं होगा, इसलिए एक्स टू होगा। तो अब आप देखिए तो यहाँ पर क्या हो गया, F C two D by D T of X two T. तो इस तरीके से हमने क्या किया, जितने भी फोर्सेस यहाँ लग रहे थे उनको लिख लिया। अब हम लोग फिर से इसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख लेंगे, जैसे कि बैलेंस इक्वेशन जो कि हम लोगों ने यहाँ ऊपर फर्स्ट इक्वेशन लिखी हुई है वैसे ही यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, देखिए मैं d'alembert principle के अकॉर्डिंग यहाँ पे आ, लिख लेंगे, क्या हो जाएगा, B one two D by D T of X one T minus X two T is equal to M two D by D T का square X two T plus F C two D by D T of X two T plus K two X two T. तो इस तरीके से हमको ये सेकंड इक्वेशन भी मिल जाएगी और ये हमने लिख लिया इक्वेशन नंबर टू। तो इस तरीके से Free Body Diagram और सेकंड इक्वेशन ये हमारी बनके रेडी हो गई। अब हमें क्वेश्चन में मेनली जो पूछा गया था वो कहा गया था X two upon F S निकालना है। तो X two upon F S यानी कि एस के फॉर्म में पहले हमें इन दोनों इक्वेशन को ले जाना पड़ेगा। तो दोनों इक्वेशन को एस के फॉर्म में ले जाने का मतलब ये है कि इक्वेशन वन और इक्वेशन टू इन दोनों को हमें क्या करना पड़ेगा, लाप्लास ट्रांसफॉर्म लेना होगा। तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को one by one Laplace transform लेंगे और उसके बाद वो वैल्यूज़ जो हैं हम लोग लिखेंगे कि वो इक्वेशन क्या आती है, फिर मैनिपुलेशन हमें करना होगा। तो देखिए मैं यहाँ पे दोनों इक्वेशन का लाप्लास ट्रांसफॉर्म लिख रहा हूँ।
तो देखिए हमने फर्स्ट इक्वेशन का लाप्लास ट्रांसफॉर्म लिया है और आप एक बार देखते चले जाएं, यहाँ पे वैल्यू मैच करा सकते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, एफ एस यहाँ पे आ जाएगा, डबल डिफरेंशिएशन है तो M one into S square into X one S plus F C one into S into X one S plus यहाँ पर क्या होगा, B one two into S into X one S minus B one two into S into X two S plus K one into X one S. तो वो वैल्यू हमने यहाँ पे लिख ली। अब हम क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन का भी लाप्लास इसके जस्ट नीचे लिख ले रहे हैं। तो देखिए हमने जो है सेकंड इक्वेशन का भी लाप्लास ले लिया और उसको यहाँ पे लिख लिया है फोर्थ। तो देखिए क्या हो जाएगा, B one two into S into X one S minus B one two into S into X two S plus is equal to M two into S square into X two S plus F C two into S into X two S plus K two into X two S. तो इस तरीके से हमें दोनों इक्वेशन मिल गई। अब हमारे पास दिमाग में है कि हमें क्या क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन में पूछा गया था, अगर आप देखें क्वेश्चन को तो था X two upon F S, X two upon F S. तो अब हमको यहाँ पे देखना होगा कि थर्ड और फोर्थ इक्वेशन की आ, मदद से हम X two upon F S ये हमको वैल्यू चाहिए, ये हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैसे सोचना है, ये हमें मेनली चीज़ों का ध्यान देना है। तो अब आप देखें तो यहाँ एफ एस है और यहाँ इस इक्वेशन में देखें तो एक्स वन है और यहाँ पे एक्स टू भी है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम यहाँ से एक्स वन की वैल्यू हटा दें in terms of X two तो हम बड़े आराम से जो है रिलेशन फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ जो फोर्थ इक्वेशन है इसमें देखिए तो एक्स वन और एक्स टू है, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से एक्स वन की वैल्यू निकालें और थर्ड इक्वेशन में पुट कर दें तो हमारा काम जो है वो बन सकता है। तो देखिए मैं यही कर रहा हूँ, फोर्थ इक्वेशन से मैं एक्स टू की वैल्यू निकाल रहा हूँ, एक्स वन की वैल्यू, और उसको जो है थर्ड इक्वेशन में हम लोग पुट करेंगे। तो देखिए हम लोग ने फोर्थ इक्वेशन का इस्तेमाल करके एक्स वन एस की वैल्यू निकाली है और यहाँ पे देखें एक्स वन एस का सिर्फ टर्म यही है और बाकी सब टर्म हम एक तरफ ले आएंगे, एक्स टू एस कॉमन ले लेंगे तो हमें ये एक्सप्रेशन मिल जाएगा। अब हम इस एक्स वन एस की वैल्यू को इक्वेशन थ्री में पुट कर देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे इक्वेशन थ्री में वैल्यू पुट करी है एक्स वन एस की। तो आप देखेंगे तो सिर्फ एक ही टर्म है यहाँ एक्स टू एस का, उसको हमने यहाँ पे लास्ट में लिखा है और बाकी सभी टर्म में हमने क्या किया है, एक्स वन एस को कॉमन ले लिया है। तो यहाँ पे आ जाएगा एम वन एस का square plus F C one S plus B one two S plus K one, और एक्स टू एस की वैल्यू, एक्स वन एस की वैल्यू जो है यहाँ पे पुट कर दी है, जिसमें ये वैल्यू हम लोगों ने यहाँ से यहाँ पे रख दी है। अब हमें क्या चाहिए था, X two upon F S. तो एक्स टू यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे और X two upon F S की वैल्यू बड़े आराम से हमको मिल जाएगी। तो देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ तो देखिए हमें जब ऐसा करेंगे तो सबसे पहले तो यहाँ एलसीएम ले लेंगे तो आ जाएगा बी वन टू का स्क्वायर इंटू एस स्क्वायर। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख लिया बी वन टू का स्क्वायर इंटू एस स्क्वायर, ठीक है। और एक्स टू एस कॉमन ले लेंगे और X two upon F S करेंगे तो हमें ये रिजल्ट जो है मिल जाएगा, जो कि काफ़ी आसानी से हमें दिख रहा है। तो इस तरीके से काफ़ी आसान है। आपको मेनली अगर ध्यान से देखें तो आपको क्या आना चाहिए, Free Body Diagram बनाना आना चाहिए और उसके बाद बैलेंस इक्वेशन जो है लिखनी आनी चाहिए। और एक बार बैलेंस इक्वेशन लिख लेते हैं, उसके बाद आप उसका लाप्लास लीजिए और मैनिपुलेशन करके आपको रिजल्ट मिल जाएगा। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और channel पर नए हैं तो channel को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।